नमस्कार, Today Himachal में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ भावना रनौट और चलिए देखते हैं शाम की बड़ी खबरों को फटाफट। हेरिटेज ट्रेन के रोमांचक सफर में यात्रियों की बढ़ी संख्या, जल्द दौड़ेगी तीसरी रेलगाड़ी। जोगिंदरनगर पठानकोट ऐतिहासिक रेलवे ट्रैक पर दौड़ रही रेलगाड़ियों में यात्रियों की बढ़ती भीड़ को देखते हुए रेलवे विभाग ने और रेलगाड़ियों को भी पटरी पर उतारने की तैयारी शुरू कर दी है। जोगिंदरनगर से बैजनाथ पपरोला और नूरपुर तक दौड़ रही गाड़ियों में यात्रियों की भीड़ को देखते हुए सभी रेलगाड़ियों में बोगियां भी बढ़ा दी गई है। इससे रेल यात्रियों का सफर और भी सुहाना हो गया है। बैजनाथ पपरोला से सुबह छह बजे और दोपहर तीन बजे नूरपुर की ओर जाने वाली दोनों रेलगाड़ियों में भीड़ बढ़ी है। जयराम ठाकुर ने सुक्खू सरकार के खिलाफ खोला मोर्चा, कहा मेरे क्षेत्र की अनदेखी कर रही सरकार। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने प्रदेश सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए मंडी जिले के साथ भेदभाव करने के आरोप लगाए हैं। अपने गृह हलके सराज के दो दिवसीय दौरे पर उन्होंने बुधवार को शिलही बागी में पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करते हुए कहा कि सरकार जानबूझकर उनके विधानसभा क्षेत्र की अनदेखी कर रही है। यहाँ एसडीएम, बीडीओ और अधिशासी अभियंता समेत कई पद खाली हैं। यहाँ जो अधिकारी तैनात थे उन्हें दुर्गम क्षेत्र लाहौल, भरमौर, पांगी और किन्नौर भेजा जा रहा है। अरनी यूनिवर्सिटी के नाम से जारी कर दी फर्जी डिग्री, आयोग में सुनवाई के दौरान हुआ खुलासा। himachal pradesh में अरनी यूनिवर्सिटी के नाम से एक फर्जी डिग्री जारी कर दी गई है। यह खुलासा राज्य सूचना आयोग में सुनवाई के दौरान हुआ है। हरियाणा निवासी की एक महिला ने अपील की तो रजिस्ट्रार ने आयोग को इसकी जानकारी दी। अपीलकर्ता महिला ने जिस रोल नंबर से संबंधित डिग्री मांगी उससे विश्वविद्यालय ने अपने से संबंधित मानने से इनकार कर दिया। राज्य मुख्य सूचना आयुक्त आर डी धीमान के समक्ष दायर की गई एक अपील पर आदेश में यह खुलासा हुआ है। एक ही चिता पर हुआ दंपति का अंतिम संस्कार, बेटी की भी उठी अर्थी, हर आंख हुई नम। कार हादसे में चार लोगों की मौत के बाद पूरा राजगढ़ इलाका गमगीन है। यह हादसा तीन पंचायतों के लोगों को कभी ना भुलाए जाने वाला गम दे गया। इस दुर्घटना में एक दंपति समेत उनकी बेटी और एक अन्य सगे रिश्तेदार की मौत हो गई है। मंगलवार शाम तीन पंचायतों में तीन चिताएं जली। राजगढ़ तहसील के पंचायत दहान के गांव रूप के रहने वाले तिरसठ वर्षीय जीवन सिंह, उनकी चौवन वर्षीय पत्नी सुमा देवी की एक चिता बनाई गई, जहां दंपति ने सात फेरों का वचन अंतिम सांस तक निभाया और चिता में भी अंतिम साथ दिया। नई ऊर्जा नीति बनाने पर विचार कर रही है हिमाचल सरकार, इथेनॉल प्लांट को लेकर सीएम सुक्खू ने किया ऐलान। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि जल विद्युत परियोजनाओं में himachal pradesh की हिस्सेदारी बढ़ाने के उद्देश्य से सरकार नई ऊर्जा नीति बनाने पर विचार कर रही है। नई ऊर्जा नीति के तहत भविष्य में निःशुल्क बिजली रॉयल्टी में छूट का प्रावधान पूरी तरह समाप्त कर दिया जाएगा। पूर्व में दी गई छूट को समाप्त करने पर विचार किया जाएगा। शिमला में मंगलवार देर शाम हुई ऊर्जा विभाग की समीक्षा बैठक में उन्होंने कहा कि राज्य सरकार को पहले बारह वर्ष तक पंद्रह प्रतिशत अगले 18 वर्ष तक 20 प्रतिशत और इससे अगले 10 वर्ष तक 30 प्रतिशत हिस्सा देने का प्रावधान होगा। अभी तक पहले 12 वर्ष के लिए 12 प्रतिशत, अगले 18 वर्ष के लिए 18 प्रतिशत और इससे अगले 10 वर्ष के लिए 30 प्रतिशत हिस्सा देने का प्रावधान है। हिमाचल परिवहन विभाग संशोधित ई ऑक्शन सिस्टम शुरू, अब केवल इन लोगों को ही मिलेगा वीआईपी नंबर। परिवहन विभाग के निदेशक अनुपम कश्यप ने आज यहां बताया कि परिवहन विभाग द्वारा वाहनों के लिए वीआईपी यानी अपनी पसंद के विशेष फैंसी नंबर जारी करने के लिए संशोधित ई ऑक्शन प्रणाली में 16 मई से पुनः शुरू कर दी गई है। उन्होंने बताया कि उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने विभाग को ई ऑक्शन प्रणाली में संशोधन के लिए आवश्यक दिशा निर्देश दिए थे ताकि भविष्य में कोई भी शरारती तत्व संशोधित प्रणाली के साथ छेड़छाड़ न कर सके। उन्होंने बताया कि बोली के लिए पंजीकरण करवाने वाले आवेदनकर्ता को विशेष वाहन नंबरों के निर्धारित आधार मूल्य का तीस प्रतिशत अग्रिम राशि जमा करवाना अनिवार्य होगा। बोली में प्रथम स्थान प्राप्त करने वाले आवेदनकर्ता यदि किसी कारण विशेष नंबर लेने में असमर्थ रहता है तो उसके द्वारा जमा करवाए गए तीस प्रतिशत अग्रिम राशि वापस नहीं होगी। ये राशि सरकारी कोष में जमा होगी तथा उसे विशेष नंबर के लिए विभाग द्वारा दोबारा बोली की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। धर्मशाला में पंजाब की अग्नि परीक्षा प्लेऑफ की उम्मीदों के लिए दिल्ली और राजस्थान के खिलाफ जीत जरूरी। एचपीसीए स्टेडियम धर्मशाला में प्रस्तावित दो आईपीएल मैचों में पंजाब किंग्स की टीम की अग्नि परीक्षा होगी। इन दोनों मैचों में जीत ही किंग्स इलेवन पंजाब के प्लेऑफ में पहुंचने की उम्मीदों को बरकरार रखेगी। सत्रह और उन्नीस मई को धर्मशाला में पंजाब की टीम आईपीएल का चौसठवां और अपना तेरहवां और चौदहवां मैच खेलेगी। सत्रह मई को पंजाब किंग्स और दिल्ली कैपिटल्स का आमना सामना होगा। वहीं अंतिम चार की रेस से आउट हो चुकी डेविड वार्नर की कप्तानी वाली दिल्ली कैपिटल्स की टीम का प्लेऑफ का सफर लगभग खत्म हो चुका है। अगर दिल्ली की टीम पंजाब को हरा देती है तो इसे पंजाब के प्लेऑफ में पहुंचने की उम्मीदों पर भी पानी फिर जाएगा। फतेहपुर के चाटा में कार के खाई में गिरने से एक की मौत, दो घायल। पुलिस थाना फतेहपुर के अंतर्गत जसू तलवाड़ा सड़क पर चाटा में एक निजी गाड़ी अनियंत्रित होकर सड़क से करीब 50 फुट नीचे खेतों में जा गिरी। इस दुर्घटना में कार सवार महिला की मौत हो गई है, जबकि दो सवार गंभीर घायल हो गए हैं। पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार धर्मशाला क्षेत्र की एक कार एचपी उनतालीस ई पंद्रह सौ सोलह तलवाड़ा की तरफ से फतेहपुर की तरफ आ रही थी कि अचानक चाटा में गाड़ी अनियंत्रित होकर गलत दिशा में जाकर सड़क से करीब 50 फुट नीचे डंगे से टकराती हुई खेतों में पलट गई। इस हादसे में एक महिला की मृत्यु हो गई है, जबकि दो अन्य लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं, जिन्हें तुरंत सिविल अस्पताल फतेहपुर पहुंचाया गया। थाना प्रभारी फतेहपुर राजेंद्र कुमार ने बताया कि इस दुर्घटना में मृत कमलो देवी पत्नी प्रकाश चंद निवासी नजदीक यौल कैंट धर्मशाला की रहने वाली थी, जबकि गाड़ी उसका दामाद अजय कुमार चला रहा था। बेटी अनीता कुमारी बैठी थी, जो कि घायल हुए हैं। बताया जा रहा है कि उक्त लोग तलवाड़ा क्षेत्र में चल रहे किसी कार्यक्रम में शामिल होकर वापस लौट रहे थे कि चाटा में दुर्घटना का शिकार हो गए। पुलिस मामले में आगामी कार्यवाही अमल में ला रही है।
पर्यटन को संजीवनी देगा छह माह बाद खुला बर्फ से लखदक मनाली लेह मार्ग। छह माह बाद बहाल हुए सामरिक महत्व के मनाली लेह मार्ग से आने वाले दिनों कुल्लू मनाली और लाहौल की वादियां सैलानियों से गुलजार होगी। मई का दूसरा पखवाड़ा शुरू हो गया है, लेकिन कुल्लू मनाली में होटलों की ऑक्यूपेंसी अभी तक साठ फ़ीसदी तक ही चल रही है। अब चार सौ सत्ताईस किलोमीटर लंबा मनाली लेह मार्ग खुलने से मनाली के पर्यटन को संजीवनी मिलेगी। लेह व लद्दाख की तरफ जाने वाले अधिकतर सैलानी मनाली होकर जाते हैं और उनका एक से दो दिन का ठहराव मनाली में होता है। ऐसे में मनाली लेह मार्ग खुलने से घाटी के पर्यटन में 25 से 30 प्रतिशत वृद्धि होगी। कुल्लू और मनाली लाहौल के पर्यटन कारोबारी भी मनाली लेह मार्ग के खुलने का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। पहली बार दो हजार रुपए बॉक्स के रेट पर बिकी हिमाचल की चेरी। हिमाचल की चेरी को पहली बार मंडी में दो हजार रुपए बॉक्स का रिकॉर्ड दाम मिला है। 1400 ग्राम के दो पैनेट का बॉक्स मंगलवार सुबह दिल्ली के आजादपुर मंडी में आज तक के रिकॉर्ड रेट पर बिका। शिमला के बागवान की चेरी को बढ़िया गुणवत्ता और बड़े आकार के चलते खरीदारों ने हाथों हाथ लिया। दिल्ली, गुड़गांव, नोएडा के बड़े माल में फ्रूट सप्लाई करने वाली एजेंसी ने ये चेरी खरीदी। शिमला जिले के कोटगढ़ के कोटीधार निवासी बागवान अशोक चौहान ने मर्चेंट किस्म की चेरी की खेप आजादपुर मंडी भेजी थी। चेरी बॉक्स के भीतर पारदर्शी पैनेट भी पैक थी।